जय श्रीमन नारायण।
गुरुजी मैं ये पूछना चाहती थी कि तुलसी माला और रुद्राक्ष माला एक साथ पहन सकते हैं?
हाँ, पहन सकते हैं,
तो गुरुजी हमारे गांव में ना मतलब कि बहुत लोग ऐसे हैं कि जो रुद्राक्ष बांटते हैं तो बहुत लोग पहनते हैं पर वो लोग रूल्स नहीं फॉलो करते।
करना चाहिए। हमें मांस शराब तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। शराब और आप मांस वांस लेते हैं आपके परिवार में?
नहीं नहीं, हमारे परिवार के नहीं, जो गांव के लोग हैं वो लोग
मांस बहुत खाते हैं, मैंने सुना छत्तीसगढ़ में मांस बहुत खाया जाता है, सही है क्या? नहीं खाया जाता? हाँ हाँ या ना? खाया जाता है तो हाँ ना खाएं तो अच्छा है।
जी।
आए हैं हम सुधारेंगे, कोशिश करेंगे, झाड़ू लगाएंगे। हम झाड़ू लगानी तो आए हैं, सब साफ सफाई करेंगे। चलो उनसे बोलना कथा सुना करें बस, ठीक है।
राधे राधे गुरु।
चलो सबको मौका दो थोड़ा थोड़ा।
राधे राधे गुरुजी।
हाँ
गुरुजी आप मुझको बहुत प्यारे लगते हो,
आहा, आप भी बहुत प्यारी हो,
एकदम कान्हा जी जैसे।
खुश रहो, सुखी रहो। कथा सुनते हैं आप?
हाँ, मुझको सारे अच्छे लगते हैं,
कथा में क्या अच्छा लगा आपको? क्या?
सारे।
ठीक है, खुश रहो। तीन बजे कर देंगे लॉन्च, तीन बजे। हम्म, बोलिए।
जय श्रीमन नारायण गुरुदेव।
जय श्रीमन नारायण, जय श्रीमन नारायण।
जब से आपसे भागवत में जुड़ा हूँ श्रीमन नारायण, तब से सब सुधर गया हूँ और आपका आशीर्वाद लेना चाहता हूँ गुरुदेव।
खुश रहिए, आशीर्वाद है।
एक बार चरण छूना चाहता हूँ गुरुदेव।
अभी मिल लीजिएगा अभी।
जी, यहीं आ जाऊँगा गुरुदेव।
हाँ हाँ,
जी ठीक है गुरुदेव। जय श्रीमन नारायण।
जय श्रीमन नारायण। सब बैठे रहिएगा, फिर इस तरफ भी माइक आएगा।
प्रणाम गुरुजी, राधे राधे।
जी जी,
जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ गुरुजी।
जय हो, जय छत्तीसगढ़।
गुरुजी, गुरुजी मैं ज़्यादा हिंदी में बात नहीं करता, अगर मेरे से मिस्टेक हो तो धन्यवाद, माफ़ी करना गुरुजी।
कोई बात नहीं, आप बोलिए।
गुरुजी मैं तीन सवाल लेके आया हूँ। पहला सवाल मेरा ये है कि अगर कोई व्यक्ति अ, कोई विवाह कर रहा हो अ, तो उसमें पंडित शादी कराते हैं या कोई ब्राह्मण शादी कराते हैं या फिर अ, कोई साधु संत तपस्वी या महंत उसको पूजा कराए, शादी कराए, तो ये दोनों में से किसको ज़्यादा मान्यता दिया जाता है?
हाँ, जो ब्राह्मण हैं, जो पुरोहित जी हैं, वो ब्राह्मण ही कराएं। जो पढ़े हैं, उस विधान को जानते हैं, वो कराएं, ब्राह्मण देवता।
ठीक है गुरु।
हम्म,
और दूसरा सवाल यह है गुरुजी कि अगर किसी के घर में कोई व्यक्ति खत्म हो जाए, मर जाए, तो अगर उसकी परिस्थिति ऐसा हो कि वो समाज को, चार समाज को खाना ना खिला पाए, खत्म होते हैं तो खाना खिलाते हैं सभी को, अगर उसका परिस्थिति ऐसा हो कि उसके पत्नी का पायल बेचना पड़े, घर की जमीन बेचनी पड़े, तो ऐसे में क्या समाज को खाना खिलाना जरूरी है?
ठीक है, हाँ हाँ, बिल्कुल, हम्म, बिल्कुल जरूरी नहीं है। समाज को चाहिए कि यदि कोई गरीब परिवार है और उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, तो जैसे आप बेटियों के विवाह में सहयोग करते हो, ऐसे समाज के कुछ लोग, आप परिवारी लोग या गांव के लोग सहयोग करके और उसका भोज करवा देना चाहिए। बहुत अच्छी बात हो जाएगी।
धन्यवाद।
ये समाज करवाए, वो ना करने पावे तो वो ना करने पावे तो कोई बात नहीं, तेरह कन्याएं बुला के, तेरह बच्चे बुला करके, और बच्चे तो एक एक पूड़ी खाते हैं, दो दो पूड़ी, तो छोटे छोटे बच्चों का भोज कराए और गौ माता को चारा खिला दे तो भी उसकी तेरही मानी जाएगी।
हम्म। जी गुरु जी।
तेरह छोटे छोटे बच्चों को खवा दे।
जी गुरु जी। गुरु
विधान यदि बचाए रखना है और आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है तो छोटे छोटे तेरह कन्याएं, तेरह ब्राह्मण बुला लो छोटे छोटे बच्चों को, और वो भी खा लें छोटे छोटे कन्या भोज टाइप का छोटा सा।
ठीक है गुरु। और गुरु जी तीसरा सवाल मेरा ये है कि लोग कहते हैं आज ये वार है, आज वो वार है, तो नाखून ना काटो, बाल ना काटो, तो ये सही बात है या फालतू की बात है?
नहीं, फालतू की बात तो नहीं है, विधान है, सबके पीछे एक साइंटिफिक रीजन है, सबका एक वैज्ञानिक कारण होता है। इसलिए जो विधान बने हैं यदि फॉलो कर सको तो कर लेना चाहिए, नहीं कर सको तो अलग है, पर फालतू कुछ भी नहीं। हमारे यहाँ हाथ का कलावा बांधना भी फालतू नहीं है, इसका भी वैज्ञानिक कारण है। सिखा रखना भी,
नहीं गुरुजी, मैं, मैं वो नहीं बोल रहा हूँ गुरुजी, जैसे बाल नहीं काटना चाहिए, नाखून, ये दोनों चीज
हाँ हाँ, बालों का भी नाखूनों का भी ग्रहों से संबंध होता है, तो वो, वो विधान है कि इस दिन नहीं काटना चाहिए, इस दिन तेल मत लगाओ, इस दिन ये मत काटो, तो इसलिए मना करते हैं।
बताइए ना गुरुजी।
यदि फॉलो कर सको तो नहीं क-, काटो, यदि नहीं कर सको मजबूरी है तो अलग विषय है।
जी गुरुजी। गुरुजी मैं आपसे कुछ नहीं मांगूंगा, बस मेरा एक तो रिक्वेस्ट है गुरुजी, मैं आपका चरण छूना चाहता हूँ।
बताओ, अभी मिल लेंगे ना सबसे, तो आप भी मिल लीजिएगा।